तो फिप्ट वालिफायर इस कॉंस्टेंट जिसके लिए हम की वर्ड यूस करते हैं कॉंस्ट सी ओ एन स्टी इसको समझाने से पहले हम यह देखते हैं कि कितने तरह के नंबर्स झो हैं अविलेबल हैं इस तरह से numbers को जो है store कर आ सकते हैं और use कर सकते हैं अगर आप simply इस तरह से number लिखो example में तो यह number क्या है एक integer number को denote कर रहा है क्योंकि यहाँ पर simple integer number है ठीक है कोई भी point नहीं है then अगर आप number के साथ l symbol use करते हो उस case में integer क्या होगा long integer हो जाएगा तो यह integer हो गया और अगर आप number के बाद l use करते हो तो long integer हो गया then number जो है अगर decimal number use हो रहा है उसमें point use हो रहा है जैसे 12.3, 19.6 इस तरह से तो वो जो होता है float number कहलाता है ठीक है अगर number के पहले आपने 0 से start किया उसको c language में तो इसका मतलब 12 नहीं है इसका मतलब है कि यह एक octal number है ठीक है octal number में 0 to 7 digits तक जो है हम use कर सकते है ठीक है और उसकी जो base होती है वो 8 होती है तो इसको octal बोलेंगे और जब भी अगर आप octal number use कर रहे हो तो compiler उसको आपने किसी expression में use किया तो compiler उसको क्या करेगा decimal number में change convert करेगा and then उसको फिर use करेगा तो अगर octal number को decimal number में हमें use करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे इस particular number को अगर मुझे decimal में convert करना होगा तो कैसे करूंगा 1 into 8 raise to the power 1 plus 2 into 8 raise to the power 0 तो यह कितनी हो जाएगी 8 plus 2 which is 10 आरा समझे तो यह इसकी decimal value है 0, 1, 2, octal की then 0 along with x और फिर मैं number use कर रहा हूँ तो इस तरह की number को hexadecimal number भोलते है ठीक है then after that 0x उसके बाद number में use कर रहा हूँ और last में l use कर रहा हूँ तो वो फिर क्या करेगा long hexadecimal number को represent करेगा ठीक है if I use x और any alphabet कोई भी alphabet यूज़ कर रहा हूँ और उसके साथ single quit का sign जो है मैं use कर रहा हूँ इसको यह single quit बोलेंगे ठीक है हाँ single quit बोलेंगे इसको तो x जो है x के साथ x कोई alphabet है उसके साथ single quit है तो वो क्या होगा character constant होगा character constant अगर मैं sequence of characters लिखूँ sequence of alphabets लिखूँ या फिर single एक alphabet लिखूँ और उसको जो है double quit के अंदर डालूँ तो उसको हम बोलते हैं string constant आरा समय अब मैंने यह आपको क्यों बताया कि इस तरह से numbers को represent किया जाता है इसके future reason यह है कि जब भी हम कोई expression यूज कर रहे है c language में जैसे मैंने expression यूज किया इस तरह से a plus b divided by c plus d तो यहाँ पर क्या होगा finally जब इस expression को हम evaluate करेंगे तो उस case में इसका जो result आएगा वो result इस बात पर depend करेगा कि इस a का data type क्या है a किस तरह का number है b किस तरह का number है c किस तरह का number है d किस तरह का number then उसको फिर हम evaluate करेंगे और finally जो है result उसके according जो है use होगा तो उसके लिए आपको यह ध्यान रखता है कि इस तरह के number जो है use होते है c language में okay then second thing is कि अगर आप इस const keyword को use कर रहे हो तो इसको कैसे किसी program में हम use करेंगे तो मैंने आपको area and circumference हम जब find कर रहे थे circle का c program structure मेंने example दिया था तो वहाँ मैंने const keyword use किया था क्यों use किया था उसके पीछे reason समझते हैं जैसे कि मैंने use किया था float pi equal to 3.14 यह मैंने statement use किया थीक है अब इस statement में यह denote कर रहा है कि pi जो है एक variable है और इसकी जो value है वो 3.14 है अगर program में intentionally मैं चाहता नहीं हूँ कि मैं इस value को जो है change करूँ क्योंकि यह value fix है थीक है अगर mistakenly जो है मैं इसको कहीं पे program में pi plus plus कर देता हूँ या pi minus minus कर देता हूँ या फिर इसकी value change कर देता हूँ तो फिर यह value नहीं रहेगी उस case में कोई और value हो जाएगी pi plus plus किया तो 3.14 से 4.14 हो जाएगा pi minus किया तो 3.14 से 2.14 हो जाएगा तो इस mistake और unintention से बचने के लिए जो है हम क्या करते है इसके आगे const keyword यूज करते है जब मैंने const keyword यूज कर दिया तो ये जो है value pi की value ये fix हो जाएगी constant हो जाएगी आप चेंज नहीं कर सकते तो आप अगर pi plus plus यूज करोगे तो ये इसको allow नहीं करेगा compiler जो है error शोगर देगा pi minus minus यूज करोगे वो भी error उसके लिए error शोगर देगा तो ये const keyword का जो है benefit है दूसरा कि sometimes confusion होता है कि हम इस तरह से भी इसको use कर सकते हैं दूसरा हम macros का use करके भी इसको fix कर सकते हैं value को fix कर सकते हैं तो मैं इस तरह से भी इसको लिख सकता हूँ has defined pi 3 pi then 3.14 तो इससे भी क्या होगा जो pi की value है वो हमेशा 3.14 रहेगे fix रहेगे throughout the program बट इसमें और इसमें difference यह है कि यहाँ पे pi एक variable है ठीक है और यहाँ पे जो pi है वो after pre-processing phase मतलब इस macro expansion के बाद जब pre-processer phase complete हो जाएगा उसके बाद जहाँ भी pi की value होगी उसको हमेशा compiler 3.14 से replace कर देगा ठीक है तो यहाँ पे यह particular 3.14 हर बार जो है particular pi की जगह पे आ जाएगा जबकि यहाँ पे एक variable है तो हाँ इसका use करने से benefit ही है कि यह faster है faster execute होगा और यह slowly run होगा इस comparison लेकिन यहाँ पे हर बार इसको replace करना पड़ेगा और यहाँ पे यह particular fix हो गया pi को जो है आप इस pi को कहीं पे भी variable के तोर पे जो है use कर सकते किसी functions में बासमाद में आ रही है इसके और इसके भीच में किया difference है और constant keyword के लिए हमें होता है कितने सारे numbers use होते है अब character constant और string constant जो है इसको देखते हैं क्योंकि इसमें जो है थोड़ा सा difference है कैसे use करते है character और string को so character constant character constant के लिए आपको simply क्या करना है किसी भी alphabet को single quit में रखना है ठीक है अब इसका meaning यह हुआ कि इस particular character की जो value है वो constant है ठीक है और वो value हम कहां से इसको use करेंगे वो value को हम use करेंगे as की table के according as की table जो होता है एक तरह का table होता है जिसमें कि हर एक digits हर एक alphabet चाहे वो lower के इस अलफा बेटो चाहे वो upper के इस अलफा बेटो उनकी values दी होती है और compiler जो है इसी as की table को जो है use करता है इसका full name होता है American Standard Code for Information Interchange ASC double I ठीक है तो American Standard Code for Information Interchange अगर मैं इस character constant के साथ कुछ भी arithmetic operations perform करता हूँ तो ये definitely allowable है जैसे कि मैंने इस character constant के साथ plus 10 कर दिया तो ये क्या हो जाएगा A की value जो है S की table में capital A की value है 65 65 plus 10 कितना हो जाएगा 75 और अगर मैं इसको इस तरह से लिखता हूँ A plus 10 then small A की जो value है S की table में वो value है 97 97 plus 10 कितना हो जाएगा 107 ठीक है तो ये तो हो गया character constant now string constant string constant string constant में किसी भी alphabet को चाहे आप sequence of characters यूज करो चाहे single a character यूज करो उसके लिए हम जो है उसको double quits में यूज कर सकते हैं तो जैसे आप इसको जो है इस तरह से भी लिख सकते हो ये एक string constant है या फिर मुझे अपना पूरा name लिखना है इस तरह से निलेश ठीक है तो ये एक string constant है क्योंकि मैं इसको double quits में यूज कर रहा हूँ string constant में important thing यह है कि जो भी string constant होता है उसको memory में हम store कराते समय हमेशा उसके last में null character का use करते है जैसे कि अगर compiler इसको store करेगा इसको view करेगा तो इसको इस तरह से view करेगा कि array में जो है a store है उसके last में null character है अच्छा ये null character क्यों use करते है ये null character ये represent करता है कि a के बाद कोई भी दूसरा string नहीं है कोई भी दूसरा sequence of characters नहीं है तो इसकी and को denote करने के लिए null character का use करते है इसी तरह से अगर इसको store कराएंगे memory में तो memory में इसको इस तरह से store कराएंगे पूरा name आएगा n i l e s h then null character तो total यहाँ पे कितने characters होंगे memory में कितने space available होगा 6 नहीं होगा total कितने होंगे 7 होंगे लेकिन हमारा string constant में total कितना characters है 6 characters है तो हमेशा जो है and को denote करने के लिए null character का use होता है यह तो first thing हो गया second thing कि अगर आप single character दे रखा है इसमें और इसको अंदर double quits के अंदर है तो यह string constant है लेकिन string constant में arithmetic operations जो है allowable नहीं होते हैं चाहे आप कोई भी arithmetic operation करो अगर आप इसको इस तरह से लिखते हो double quits में a plus 10 तो यह compiler इसमें error शो करेगा ठीक है अगर आप इस तरह से लिखते हो small a plus 10 यह भी allowable नहीं है ठीक है तो arithmetic operations plus minus multiplications जो है वो string constant में नहीं हम कर सकते हैं लेकिन character constant में हम कर सकते हैं ठीक है बात समझे आ रही है string constant और character constant में difference है दूसरा string constant को जो है आप concatenate कर सकते हो जैसे कि अगर मैंने इस तरह से लिखा है string constant को और एक दूसरा string constant है तिवारी तो दोनों को जो है मैं concatenate कर सकता हूँ concatenate करने के बाद क्या होगा यह पूरा string constant जो है एक साथ आ जाएगा दिलेश एक space रोड़के पिवारी आरा समझे तो string constant में हम string constant को concatenate कर सकते हैं यह मैं इसकी properties बता रहा हूँ ठीक है यह एक चीज हो गया second हो गया कि आप string constant जो है null भी हो सकता है तो यह एक तरह का null string constant है इसमें कोई भी sequence of characters नहीं है ठीक है तो यह हो गया character constant और यह हो गया string constant ओके